हेलो बच्चों बच्चों आज जो हम टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं वो हमारा फाइबर। सारों से पहले बात करते हैं कि फाइबर क्या होता है और क्या इसके हम यूज हैं। तो बच्चे फाइबर क्या होगा? बच्चे फाइबर होता है, fibre it is the thread like, threads like structure. बच्चे ये थ्रेड की तरह स्ट्रक्चर होता है फाइबर, जो हम यूज करते हैं फॉर फॉर्मेशन ऑफ क्लॉथ। अब बच्चे बात ये आती है जो फाइबर है, फाइबर के क्या सोर्स हैं या कितने टाइप का होता है। तो बच्चे जितने भी थ्रेड होते हैं सभी हम क्या कहते हैं, वो फाइबर के ही होते हैं। अब जो ये फाइबर है, फाइबर कितने टाइप का होगा? तो बच्चे जब हम इसके टाइप्स की बात करें, जब हम फाइबर के टाइप्स की बात करें, ये थ्री टाइप्स का होता है on the basis of source, on the basis of source. अब बात ही आ जाती है कि सोर्स कौन कौन से होंगे बच्चे। तो बच्चे इसका पहला सोर्स होता है एक नेचुरल। क्या सोर्स होता है बच्चों? नेचुरल। सेकंड की हम बात करूं बच्चों, सेकंड होता है सेमी सिंथेटिक। कौन सा बच्चों? Semi synthetic. थर्ड कौन सा होता है बच्चों? सिंथेटिक। तो बच्चे इसके तीन टाइप्स होते हैं, नेचुरल फाइबर, सेमी सिंथेटिक और सिंथेटिक। पहले बच्चे यहाँ जो नेचुरल फाइबर है मैं लिख देता हूँ लास्ट में, ये भी फाइबर और सिंथेटिक फाइबर। अब यहाँ मैं बात करूं सारों से पहले कि मतलब क्या होता है, जो नेचुरल फाइबर है ये क्या है। तो बच्चे जो नेचुरल फाइबर है इसका मतलब होता है कि this type of fibre, this type of fibre is obtain from, कहां से ऑब्टेन करते हैं बच्चों? नेचुरल सोर्स से। किससे? नेचुरल सोर्स से, ठीक है। ऑब्टेन फ्रॉम नेचर या नेचुरल सोर्स, जिसे हम नेचुरल सोर्स से ऑब्टेन करते हैं। अब बच्चे जब मैं सेकंड बात करता हूं सेमी सिंथेटिक, अब सेमी सिंथेटिक क्या होगा? जो नेचुरल सोर्स से हमने जो लिया, यानी कि जो नेचुरल सोर्स से हमने फाइबर लिया है उसकी क्या होता है, ये मॉडिफिकेशन होती है। तो बच्चे इसे हम क्या कहते हैं? Modification of, modification of natural fibre. जो नेचुरल फाइबर होते हैं उसकी मॉडिफिकेशन हो जाती है। अब बात ये आती है कि इसकी जो मॉडिफिकेशन होती है किसे करते हैं? तो बच्चे हम क्या कहते हैं, जो आपका नेचुरल, नेचुरल फाइबर है उसके अंदर हम क्या मिक्स कर देते हैं, कुछ केमिकल मिक्स कर देते हैं, जिसे हम बोलते हैं केमिकल मॉडिफिकेशन। केमिकल मॉडिफिकेशन करते हैं और क्या बन जाता है आपका सेमी सिंथेटिक फाइबर। एक होता है बेटा थर्ड, जिसे हम बोलते हैं सिंथेटिक फाइबर। इसका मतलब क्या है, इट्स सिंथेसाइज या सिंथेसाइज बाय मशीन या मैन मेड जिसे हम कहते हैं, ठीक है, या जिसे हम आर्टिफिशियल भी बोलते हैं, आर्टिफिशियली, जिसे हम आर्टिफिशियली प्रिपेयर करते हैं या उसे हम बनाते हैं। ये बच्चे तीन टाइप के हमारे फाइबर हैं। अब हम बात करेंगे इनका यूज क्या है, क्या कुछ है। तो बच्चे जब मैं बात करूं नेचुरल फाइबर, नेचुरल फाइबर के अंदर पहले हम बात कर लेते हैं कौन-कौन से होते हैं। तो बच्चे जब मैं नेचुरल फाइबर की बात करूं तो इसमें जो बच्चे पहला आता है वो आपका आता है कॉटन। बच्चे वो क्या आता है? कॉटन। अब बच्चे जो कॉटन है, कॉटन एक नेचुरल फाइबर है। अब जो कॉटन है, कॉटन कहाँ मिलती है बच्चे हमें? ये मिलती है हमें डायरेक्ट नेचुरल सोर्स, जो इसका क्या होता है कॉटन, जो कॉटन के यानी कि जिसे हम बोलते हैं कॉटन के जो ग्रोथ होती है, जो इसकी क्रॉप होती है, क्योंकि इसके हम ट्री नहीं बोलेंगे क्योंकि ट्री बहुत ज़्यादा बड़े होते हैं। जो कॉटन की जो फील्ड होती है, जो इसकी क्रॉप रहती है, अक्सर हम क्रॉप ही ज़्यादा वर्ड यूज करते हैं, जो कॉटन की क्रॉप होती है उससे मिलते हैं। यहाँ जो आपको मिलते हैं कॉटन के कुछ कॉटन प्लग मिलते हैं। अब जो ये कॉटन प्लग है इसको हम कैसे यूज करते हैं वो बात कर लेते हैं। एक बार बच्चों मैं ये सारा रब कर रहा हूँ, फिर हम इसको आगे डिटेल में डिस्कस करते हैं। तो बच्चे अब जो हमारा टॉपिक चल रहा था वो कौन सा था बच्चे? नेचुरल फाइबर। जो नेचुरल फाइबर है इसके अंदर जो हमने फर्स्ट किया कॉटन, कॉटन हमें नेचर से मिलेगा, ये हमने देख लिया। कॉटन क्या है? तो बच्चे कॉटन क्या है? Cotton is a polymer. ये क्या होता है बच्चों? पॉलीमर। अब बात ये हो जाती है कि पॉलीमर क्या होते हैं। तो बच्चे जो पॉलीमर होते हैं, नाम से पता चल रहा है, पॉली मैंने मैनी और मर मैंने मोनोमेरिक यूनिट। मोनोमेरिक यूनिट को बच्चे हम क्या बोलते हैं? जनरल सिंगल यूनिट। क्या कहते हैं? सिंगल यूनिट। यानी कि जिसकी क्या हो, सिंगल यूनिट मिलके एक लॉन्ग चेन बनाई इज कॉल्ड पॉलीमर। तो हम इसकी प्रॉपर डेफिनेशन क्या बोलेंगे? Polymer is the, polymer is the long chain, long chain of monomer, long chain of monomer, उसे बच्चे हम कहते हैं पॉलीमर। तो कॉटन एक पॉलीमर है। तो बच्चे कॉटन जो पॉलीमर है तो इसकी एक मोनोमेरिक यूनिट होगी। तो बच्चे इसकी जो मोनोमेरिक यूनिट होती है वो क्या होती है बच्चे? जो इसकी मोनोमेरिक यूनिट होती है वो होती है ग्लूकोज। क्या होती है बच्चे?
ग्लूकोज। ग्लूकोज क्या है? एक मोनोमेरिक यूनिट, यानी कि बहुत ज़्यादा ग्लूकोज जुड़कर क्या बनाते हैं? कॉटन, या जिसे हम बोलते हैं, जो आपकी क्या कॉटन है, या जिसे हम बोलते हैं सेलुलोज। जो इसकी पॉलीमेरिक यूनिट है उसे हम बोलते हैं सेलुलोज। ये है इसकी पॉलीमेरिक यूनिट, ये पॉलीमेरिक यूनिट है। इसके अंदर क्या मिलता है बच्चे? जो पॉलीमेरिक यूनिट है ये जुड़ के क्या बनाती है आपकी कॉटन। जो कॉटन है, कॉटन क्या है? Cotton is a cellulose. Cellulose क्या थी? पॉलीमेरिक यूनिट किसकी? ग्लूकोज की। यानी कि ये जो प्लांट होते हैं, प्लांट सारे मिलके क्या करते हैं? ग्लूकोज बनाते हैं। ग्लूकोज से क्या बनाएंगे? सेलुलोज। ठीक है, तो बच्चे ये हुआ आपका कॉटन एक क्या है? सेलुलोज। तो ये इतना हमें पता चल गया। अब बात ये आती है कि जो फाइबर हमने नेचर से लिया, जो कॉटन लिया, तो कॉटन के हम क्या करते हैं? कुछ क्लॉथ यूज करते हैं, कपड़े बनाते हैं। तो कॉटन के कपड़ों को हम क्या कहते हैं बच्चों? सूती कपड़े जिसे कहते हैं। इनकी एक खासियत क्या होती है? कॉटन के कपड़ों की खासियत है, इसके बीच में होता है गैप, स्पेसियस होते हैं, गैप होता है, जिसमें क्या होगा, एयर आराम से अंदर आ जाती है और गर्मियों में हमें थोड़ा एक रिलैक्सेशन फील होता है। सेकंड, दूसरा फायदा क्या होता है कॉटन के कपड़ों का, ये हीट को रेजिस्टेंट करते हैं। इसके जो क्लोथ होते हैं वो क्या करते हैं बच्चों? हीट को रेजिस्टेंट करते हैं। तो इसका हम यूज़ कहाँ करते हैं? जैसे घर में हम कोई भी, जैसे मान लो किचन में कोई काम कर रहे हैं, तो जैसे हीट का काम हुआ है, जैसे रोटी फुलाने का काम होता है, तो सारी जगह कौन से कपड़े यूज होते हैं बेटा? कॉटन के कपड़े यूज होते हैं। तो ये था आपके बेटा कॉटन, जो आपका क्या है, नेचुरल पॉलीमर। इसके अलावा एक और पॉलीमर आता है जो नेचुरल है, वो कौन सा आता है बच्चों? कुछ माइंड में आ रहा होगा। चलो बच्चे, वो होता है एक जिसे हम बोलते हैं सिल्क। जो सिल्क एक पॉलीमर है, सिल्क बच्चे क्या है? ये है तो नेचुरल पॉलीमर, कहाँ से मिलता है? ये हम लेते हैं बेटा सिल्क वॉर्म से। सिल्क को हम नॉर्मल हिंदी में कहते हैं रेशम, जो क्या होता है, वेरी सॉफ्ट। ये क्या होता है, वेरी सॉफ्ट थ्रेड होते हैं इसके। जो इसके थ्रेड्स होते हैं बच्चों बड़े सॉफ्ट होते हैं, मतलब जैसे मुलायम मुलायम एकदम अच्छा, मतलब वो फील आती है कि बड़ा सॉफ्ट ही है। जैसे कई बार पिलो होते हैं, पिलो बड़े सॉफ्ट होते हैं, तो वैसे ही ये सॉफ्ट होता है सिल्क। अब बच्चे जो ये सिल्क वोम होता है उससे ही हम इसको एक्सट्रैक्ट करते हैं। जैसे एक बुक मेंशन करती है कि सारों से पहले चाइना में एक्सट्रैक्ट किया गया, तो बच्चे चाइना में जो एक्सट्रैक्ट किया गया वो सिल्क वोम से किया गया था। अब जो भी सिल्क वोम से हम एक्सट्रैक्ट करते हैं वो कॉस्टली पड़ता है। इससे सिल्क को एक्सट्रैक्ट करना क्या पड़ता है बच्चों, काफ़ी कॉस्टली पड़ता है। तो अब हम क्या करते हैं, इसको एक्सट्रैक्ट नहीं करते, सिल्क को एज इट इज इससे एक्सट्रैक्ट नहीं करते हैं। तो बच्चे और कौन सा होता है आपका नेचुरल पॉलीमर? और आ जाता है बच्चे वोल। कौन सा? वोल। वूल भी क्या है बच्चों, एक आप इसको ये लिख सकते हो या ये भी लिख सकते हो, जनरल जो वर्ड हम यूज करते हैं। जो वुल है, वुल भी बच्चे क्या होती है, एक जो आपकी नेचुरल पॉलीमर है। वुल के क्या सोर्स हैं बच्चे? ये आपके जो सिप्स होती हैं, सिप जिसे हम बोलते हैं भेड़, जो कैटल होती हैं, उन कैटल के जो हेयर होते हैं उसके अंदर होता है आपकी वुलन, जो जिसे हम वुल बनाते हैं। अब बात ये है, ये भी हम नेचुरल यूज नहीं करते इतना, हम जो यूज करते हैं, जो अगर मैं जो अगर हम बात करूं जो हम जनरल लाइफ में यूज करते हैं, वो हम नेचुरल पॉलीमर यूज नहीं करते हैं, हम यूज करते हैं वो हम यूज करते हैं सेमी सिंथेटिक एंड सिंथेटिक। अब बात यह है, जैसे ये तो हमने पढ़ लिया एक बार नेचुरल, अब जब मैं सेमी सिंथेटिक की बात करता हूँ उसमें मैं आपको फिर मॉडिफिकेशन बताता हूँ कि हम नेचुरल की जगह ये क्यों यूज करते हैं। तो बच्चे देखो, जैसे मैं बात करूँ यहाँ पर सेमी सिंथेटिक Fibre, तो सेमी सिंथेटिक Fibre के अंदर बच्चे एक एग्जाम्पल आता है फर्स्ट, जिसका नाम है रेयोन। जो बच्चे रेयोन है ये क्या है, इसे हम कहते हैं आर्टिफिशियल सिल्क। अब बच्चे सिल्क क्या था, डायरेक्ट एक्सट्रैक्ट करना, यानी कि जो हम सिल्क को किससे एक्सट्रैक्ट कर रहे थे, सिल्क वॉर्म से, इससे एक्सट्रैक्ट करना। एक्सट्रैक्ट का मतलब होता है बच्चे उससे रिमूव आउट करना, निकालना, ये काफ़ी कॉस्टली पड़ता है। तो अब हम क्या करते हैं, आर्टिफिशियल सिल्क बनाते हैं। ये कैसे बनता है बच्चे, ये जो बनता है इसके लिए हम लेते हैं wood pulp, wood pulp plus हम केमिकल मिलाते हैं और क्या बन जाता है, रेयोन। क्या बन जाता है, रेयोन। इसका बच्चे हम यूज क्या करते हैं ये हमें पता होना चाहिए। इसका बच्चे हम यूज करते हैं जो कारपेट्स होते हैं वहाँ यूज करते हैं, या जो आपके जैसे सोफे के कपड़े हो गए जिसमें थोड़ा सा स्मूथनेस आई, वहाँ पर ये हम यूज करते हैं रेयोन। अब बच्चे जो रेयोन था ये क्या था, आर्टिफिशियल है। इसके अलावा एक दूसरा भी होता है, ये तो पता चल गया था क्यों यूज किया था हमने आर्टिफिशियल सिल्क, क्योंकि नेचुरल सिल्क क्या था, महंगा पड़ता था। अब हम सेकंड बात करते हैं बच्चे, वो आता है एक टेरिकोट। क्या होता है बच्चे, टेरिकोट। टेरिकोट जो मिलके बना होता है ये किससे बनता है बच्चे, कॉटन। किससे बच्चों, cotton plus terylene, cotton plus terylene, इससे मिलके बनता है। अब बच्चे अगर मैं इसकी बात करूं सिंथेटिक, जिसे हम सेमी सिंथेटिक Fibre बोलते हैं, और एक कॉटन की, दोनों के कपड़ों को लो, अगर हमने दोनों के कपड़े लिए और अगर हम उसे धोने लगे तो क्या होगा, मैंने आपको एक चीज़ बताई थी, जो कॉटन के कपड़े होते हैं ये क्या होते हैं, थोड़े से इनके बीच में पोरस ज़्यादा होता है। सेकंड, गर्मियों में हम ये क्यों डालते हैं, क्या करते हैं, मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर लेते हैं, क्योंकि गैप है तो मॉइस्चर एब्जॉर्ब हो जाएगा। जो ये है टेरिकोट, ये मॉइस्चर को इतना एब्जॉर्ब नहीं करेगा, जबकि कॉटन के क्या करते हैं, एब्जॉर्ब कर लेते हैं। अगर हम धोने लगे कपड़े तो कॉटन वाले कपड़े उनको धोना मुश्किल रहता है, क्योंकि वो पानी ज़्यादा एब्जॉर्ब करते हैं। तो क्या होगा, जब कपड़े उछालते हैं, उछालने बाद जो निचोड़ते हैं उसमें थोड़ी सी डिफिकल्टी होती है कंपेरेटिव टेरिकोट के कपड़ों में। अब सेकंड सोर्स क्या होता है, जो आपके नेचुरल, जो आपके नेचुरल सोर्स फाइबर हैं जैसे कॉटन है, इनमें जो कलर होता है, कलर, कलर इसका फेड होगा। कोई भी कॉटन का कपड़ा उसका कलर फेड हो जाता है। अब जो टेरिकोट है इनके इतने फेड नहीं होते हैं। अब बात ये आती है, ये बना कॉटन प्लस टेरिलीन, इसका हम यूज कहाँ करेंगे? हमें यूज पता हो तभी तो हम, तभी तो अच्छे से उसको पढ़ पाएंगे और हमें याद रहेगा। तो बच्चे जो टेरिकोट है इसका मैं आपको हिंट देता हूँ, थोड़ा सा सोचना। एक मूवी है बच्चों जिसका नाम है राजा बाबू, थोड़ी पुरानी मूवी है। उसके अंदर एक बंदा होता है जो उसमें कॉमेडी कर रहा है थोड़ा, वो बंदा थोड़ा तोतला होता है जो बोलता है मेले राजा बाबू आ गए, मेले राजा बाबू आ गए। तो बच्चे जो वो है उसका नाम होता है, याद आया होगा कुछ, नंदू, जो बोलता रहता है नंदू सबका बंधु। जो शक्ति कपूर है वो वहाँ पर क्या किए होता है, उसमें क्या रोल होगा टेरिकोट का। तो बच्चे जो उसमें वो अपना जो कच्छा डालता है जिसे हम अंडरवेयर बोलते हैं, तो उसका कच्छा देखोगे वो धारियों वाला कच्छा है उसका। जो धारियों वाले कच्छे होते हैं बच्चे वो किसके बने होते हैं? टेरिकोट के। जितने भी है जैसे कुछ के जैसे दादा हो गए या ओल्ड टाइप जो, यानी कि हमारी बड़े आगे वाली जनरेशन हो गई, आगे वाली बोलते जो हमारी बड़ी जनरेशन है, जो हमारी बड़ी जनरेशन है वो क्या करती है, वो उसी टाइप के कच्छे डालती है, सिंपल वही धारियों वाले कच्छे, वैसी बनियाने। तो वो किसकी बनी होती है बच्चे? सभी टेरिकोट की बनी होती है, ठीक है। ये आपका हो गया एक और सेमी सिंथेटिक फाइबर। ऐसे ही बच्चे और भी सेमी सिंथेटिक फाइबर होते हैं। तो एक बार हम इस जो आपके सिलेबस में उतना ही डिस्कस करते हैं, रेयोन हो गया, टेरिकोट हो गया। अब हम चलते हैं बच्चे थोड़ा और आगे, अब हम चलते हैं सेमी सिंथेटिक के ऊपर। तो बच्चे सेम, सेमी सिंथेटिक तो हो गया, अब हम नेक्स्ट डिस्कस करते हैं सिंथेटिक फाइबर। तो बच्चे सिंथेटिक फाइबर ये हमें पता चल गया ये डायरेक्ट किससे ऑब्टेन होते हैं, यानी कि हम इंडस्ट्री में खुद बनाते हैं, जबकि नेचर में कोई भी सोर्स नहीं होता है। अब बात ये आती है कि हम इसको बनाते कैसे हैं, इसका सोर्स क्या है। तो बच्चे जो इसका सोर्स है वो सोर्स होता है बच्चों पेट्रोकेमिकल। क्या होता है बच्चों? पेट्रोकेमिकल, ये इसके सोर्स होते हैं। अब बच्चे बात ये आती है पेट्रोकेमिकल क्या है, पहली बार नाम सुना है। तो बच्चे जो पेट्रोकेमिकल है ये वर्ड लिया गया है पेट्रोलियम, किससे बच्चे? पेट्रोलियम। अब पेट्रोलियम क्या बीमारी है, बात तो ये भी होती है। तो बच्चे पेट्रोलियम क्या होता है, जब कभी आपने ट्रेन देखी हो जो रेलवे स्टेशन पे होती है, मालगाड़ी कौन सी, जिसमें बड़े बड़े टैंक लगे होते हैं और उन टैंकरों पे लिखा होता है पेट्रोलियम। इस पेट्रोलियम को बच्चे हम बोलते हैं क्रूड ऑयल। क्या कहते हैं बच्चे? Crude oil. या जिसे कभी आपने न्यूज़पेपर में देखा हो, काफ़ी बार ये न्यूज़ आती है कि कच्चे तेल के भाव कम हो गए जिससे पेट्रोल डीजल सस्ता हो गया। तो जो बच्चे जो कच्चा तेल है, उसे हम कहते हैं क्रूड ऑयल, या वो क्या है, पेट्रोलियम। या हम इसे सिंपली ये भी कह सकते हैं, ये क्या होता है, मिक्सचर होता है। किस चीज़ का मिक्सचर होता है? पेट्रोल, डीजल, पैर, जिसे हम एक पेट्रोलियम जेली बोल दें या पैराफिन वैक्स बोल देते हैं, वैक्स का भी ये मिक्सचर होता है। जैसे जो आप वैक्स, जो वैसोलिन यूज करते हो उस पर लिखा होगा पेट्रोलियम जेली। तो बच्चे इन सारों का मिक्सचर होता है पेट्रोलियम। तो इन पेट्रोलियम से बच्चे हम क्या करते हैं, इससे हम पॉलीमर बनाते हैं। इससे हम क्या बनाते हैं, पॉलीमर बनाते हैं, जो क्या काम करता है, फाइबर का। जो क्या होता है, फाइबर होता है। तो बच्चे आपकी जो बुक मेंशन करती है वो क्या मेंशन करती है, जो आपकी बुक मेंशन करती है बच्चे वो करती है coal plus water plus heat, या जिसे हम बात कर दूं एनर्जी, हीट लिख दो या मैं इसे एनर्जी, दोनों जैसे एनर्जी या हीट एक ही बात है। तो ये मिलके क्या बना लेगा आपका पॉलीमर, जिसे हम बोलते हैं फाइबर। तो बच्चे ये एक चीज़ हुआ। अब इसमें एक चीज़ रहती है, वो क्या है, जो भी ये हैं पेट्रोलियम, ये सारे क्या होते हैं, कंबस्टिबल। क्या होते हैं बच्चे, कंबस्टिबल होते हैं। यानी कि जब भी, जब आपने सिंथेटिक फाइबर अगर यूज किए हुए हैं, या सिंथेटिक फाइबर आपने जैसे कपड़े डाले हुए हैं, तो ये कपड़े डाल के कभी भी क्या नहीं करना चाहिए, फायर के टच से दूर रहना चाहिए कभी भी। जैसे अक्सर होता है, जैसे दिवाली या होली होती है तो हमारे पेरेंट्स एक चीज़ कहते हैं कि कभी भी पटाखे जलाओ तो सूती कपड़े डाल के जलाने चाहिए, यानी कि कॉटन के कपड़े डाल के डालो, कभी फाइबर डाल के मत जलाओ। और कभी मम्मी को देखा हो अगर वो किचन में काम करते हैं तो वो कभी भी इसके सिंथेटिक फाइबर के कपड़े कभी भी नहीं डालते। वो कौन से यूज करते हैं, कॉटन के कपड़े यूज करते हैं, क्योंकि बच्चे ये किससे बना हुआ है, पेट्रोकेमिकल से बना हुआ है। ये क्या होता है, कंबस्टिबल होते हैं। ये बड़ी जल्दी क्या करेंगे, फायर को कैच कर जाएंगे, ये बड़ी जल्दी फायर को कैच कर जाते हैं। एक ये रीजन होता है। दूसरा क्या होता है, कई बार अगर हम उसको पास लेकर जाएं उनके फायर के, अगर कैच नहीं करेगा तो ये क्या हो जाएगा, ये जो फाइबर है बच्चे, ये फाइबर मेल्ट हो जाता है। जैसे कभी आपने देखा हो जो स्वेटर वगैरह हम डालते हैं, अगर उन पर हल्की सी भी अगर कैंडल के पास ले जाएं, या जैसे मान लो अगर हम हीटर के पास सर्दियों में सेका कर रहे हैं तो क्या होता है, वो मेल्ट हो जाता है, ऐसा लगता है कि ये जल गया। वो क्यों जलता है, क्योंकि क्या चीज़ें सारे पेट्रोकेमिकल हैं। अब इनमें बात आती है कि इसमें एग्जाम्पल क्या क्या होंगे, ये तो मैंने आपको सोर्स बता दिया है। अब हम बात कर लेते हैं इसमें एग्जाम्पल की। तो बच्चे एग्जाम्पल क्या हैं, अभी देखो, अभी करते हैं डिस्कस।
तो बच्चे जब मैं बात करूं सिंथेटिक Fibre, सिंथेटिक Fibre के लिए जो आपकी बुक मेंशन करती है एग्जाम्पल, वो एग्जाम्पल बात करती है नाइलॉन। किसका बात करते हैं बच्चे? नाइलॉन। नाइलॉन क्या है? ये आर्टिफिशियल Fibre है। ये क्या एक Fibre है। इसका कहाँ यूज करते हैं बच्चे? इसका हम यूज करते हैं जैसे जो सर्दियों के हम कपड़े यूज करते हैं, जैकेट हो गई या रोप बनाने में यहाँ यूज करते हैं। अब इसमें एक दो टाइप और होते हैं, जैसे एक नाइलॉन हुआ, एक मैं और बात करूं, एक होता है बच्चे जिसे हम बोलते हैं पॉलीएस्टर। जो पॉलीएस्टर होता है इनमें क्या होता है बच्चे, जो एस्टर है इसकी, ये मोनोमर होता है, यानी कि इसकी पॉलीमेरिक फॉर्म हम यूज कर लेते हैं एस्टर की। एस्टर एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है। तो बच्चे जो पॉलीएस्टर हैं, अक्सर जितनी भी आपको जैकेट मिलती हैं, जैकेट किसकी होती है? वो पॉलीएस्टर की होती हैं। कहते हैं कैसे, जैसे अगर आप कोई जैकेट लेने जाओ, आपको दो टाइप की जैकेट मिलती है, एक लेदर जैकेट, एक दूसरी जैकेट। जो लेदर जैकेट है, लेदर जैकेट का कितना वेट होगा? तकरीबन 500 से 700 ग्राम, कुछ उससे भी भारी हो जाती हैं। और जो ये वाली है पॉलीएस्टर की, ये आपको जैकेट कितनी मिलेंगी? बिल्कुल हल्की, जैसे कि 100 से 150 ग्राम तक की। जैसे कुछ लोग क्या करते हैं सर्दियों के अंदर, जैसे कुछ बच्चों की आदत होती है आठ आठ नौ नौ कपड़े डाला तो मतलब सर्दी आएगी तो एकदम पूरे हेल्दी लगते हैं, और गर्मी आते ही बिल्कुल एक सूखी हड्डी से हो जाते हैं, क्योंकि वो 10 के 10 कपड़े क्या करते हैं फिर कम कर देते हैं, क्योंकि जितने नीचे इनर, एक और इनर, फिर स्वेटर, ये सारी चीज़ें डालते रहते हैं। अब क्या होता है बच्चे, काफ़ी लोग अब यूज करते हैं पॉलीएस्टर, जिसमें एक ही जैकेट सफिशिएंट है। एक जैकेट आपको लगे बिल्कुल हल्की सी, बट वो इतनी थोड़ी मतलब इतनी कंफर्टेबल रहती है कि ठंड को अंदर आने नहीं देती। वो किससे बनी होती है बच्चे? पॉलीएस्टर से बनी होती है। नाइलॉन जनरली इसके लिए फाइव रोप के लिए हो गया, या कई बार हम मैट बनाने में भी यूज करते हैं, और जैसे आपका अम्ब्रेला होता है, अम्ब्रेला बनाने में हो गया, कुछ अगर हम कवर की बात करें तो कवर बनाने में यूज करते हैं। तो ये थे आपके बच्चे सिंथेटिक Fibre, नाइलॉन और दूसरा पॉलीएस्टर। एक और होता है बच्चे, एक हम पॉलीअक्राइल की भी बात कर लेते हैं, ये भी हम यूज करते हैं। तो बच्चे ये जो है आपके सिंथेटिक Fibre हैं। अब इनकी अगर मैं बात करूं कि कौन सा ज़्यादा बेस्ट है यूज करने में, तो बच्चे क्या होता है, जैसे आपने महात्मा गांधी जी का नाम सुना है, उन्होंने एक पहले आंदोलन चलाया था जिसे बोलते थे स्वदेशी आंदोलन। उन्होंने क्या किया था, वो अपनी जो संस्था चलाते थे उन्होंने बोला कि जो स्वदेशी आंदोलन है इसके अंदर हम देश में बनी हुई चीज़ें यूज करेंगे। तो कहते थे खादी के कपड़े यूज करो। जो बच्चे खादी के कपड़े हैं, वो खादी के कपड़े का मतलब था कॉटन के कपड़े। वो क्या करते थे, खादी कपड़े खुद ही बनाए जाते, जैसे अभी भी ब्रांड है, जैसे अगर आपने कोई शोरूम देखो स्पेशल खादी के नाम से है, उसमें आपको सिर्फ और सिर्फ कॉटन के ही क्लॉथ मिलते हैं। अब वो सेम वही चीज़ है, कॉटन है, उसके कपड़े बनाते हैं। जबकि अगर मैं बात करूँ कौन सा हमारे लिए ठीक है, तो पहली बात बच्चे वो क्या होना चाहिए, कोई भी कपड़े हो कॉस्ट इफेक्टिव होनी चाहिए, यानी कि हमें थोड़े ठीक ठाक रेट में मिल जाए। तो उसमें बच्चे सेमी सिंथेटिक और सिंथेटिक फाइबर नेचुरल फाइबर से सस्ते मिल जाते हैं, फर्स्ट कंडीशन। सेकंड में बात करूँ वो क्या होती है, जिसको हम वॉश करें वो ईजिली वॉशेबल हो जाएं, जिसमें कुछ चेंजेस ना आए। अगर बच्चे कॉटन के कपड़े हैं उनमें आप देखोगे जब भी आप कपड़े लेने जाते हो तो दुकानदार एक चीज़ बोलता है, एक उंगली या दो उंगली थोड़ा साइज बढ़ा लो। क्यों बढ़ा लो? कहेंगे जी इसको अगर आप धोगे तो क्या हो जाएगा, थोड़ा सुकड़ जाएगा, क्योंकि कॉटन क्या करता है, थोड़ा कंपैक्ट कर जाता है। तो एक ये हुआ जो सिंथेटिक फाइबर है या सेमी सिंथेटिक या एज इट इज वही रहते हैं, इनमें कोई भी चेंज नहीं आता है। इसके बाद बच्चे मैं बात करूं और क्या वेरिएशन रहता है, एक वेरिएशन रहता है कलर का। जो सेमी सिंथेटिक या सिंथेटिक, इनका कलर कभी भी अपीयर, मतलब उसका जो कलर फेड नहीं होता है, जबकि कॉटन या जो नेचुरल है उनका कलर क्या हो जाता है, फेड हो जाता है। ये चीज़ें रहती हैं आपकी फाइबर के लिए कि कौन सा बेस्ट फाइबर है, हम, हमने क्यों नेचुरल से शिफ्ट किया सेमी सिंथेटिक और सिंथेटिक के कलर। तो बच्चे इतना आपको करना है, ये थोड़ा अच्छे से करना है, ठीक है। बाय बच्चों।